अभी हमने जैसे पढ़ा कि प्रारंभिक लेखे का अर्थ क्या होता है। अब प्रारंभिक लेखा अगर हमें करना है, अगर हमें जनरल में कुछ लेखा करना है, जनरल में हमें कुछ एंट्रीज करनी है या रोजनामचा में हमें कुछ एंट्रीज करनी है, तो उसके लिए कुछ शब्दावली हैं, कुछ टर्मिनोलॉजी है जो हमें पता होना चाहिए। अगर हमें टर्मिनोलॉजी नहीं पता है तो हम उसके बारे में जान नहीं पाएंगे कि सही में हमें करना क्या है। तो इसलिए सबसे पहले इसमें जैसे लिखा हुआ है कि प्रारंभिक लेखा, प्रारंभिक लेखा नाम से ही समझ में आ रहा है कि सबसे पहले हमने जो सौदा किया उसको हम जो लिखते हैं वो होता है प्रारंभिक लेखा। दूसरे में हम आ जाते हैं डेबिट में या विकलन बोल सकते हैं। डेबिट में क्या रहता है, दोहरा लेखा प्रणाली में जैसे मैंने पहले बताया था कि दोहरा लेखा प्रणाली में दो स्वरूप होता है, मतलब दो के बीच में सौदा होगा तभी वो दोहरा लेखा प्रणाली है। सौदा कभी एक के बीच में नहीं होता है, दो के बीच में, एक लेगा एक देगा। तो उसी प्रकार से इसके भी दो दो स्वरूप होते हैं, एक होता है डेबिट, एक होता है क्रेडिट। तो ये जो मैंने बताया है ये है क्रेडिट। इसमें यह है कि एक जो पाने वाला है वो डेबिट और जो देने वाला है क्रेडिट। तो जब भी हम एंट्री करेंगे, जब भी हम लेखा करेंगे, तो एक उसका होगा डेबिट पार्ट और उसके नीचे दिया हुआ है क्रेडिट पार्ट। अब हम आते हैं जर्नलाइजिंग में, पंजीयन में। पंजीयन का मतलब ये है कि हम जो रोजनामचा या फिर जो प्रारंभिक पुस्तक या हमने जो पुराने पुरानी बुक में या रफ बुक में जो लेखा लिखा है, जो लेन देन लिखा है, उसको हम जाके लिखेंगे जर्नल में या रोजनामचा में लिखेंगे या पंजी प्रविष्टि करेंगे, तो उसको बोला जाता है पंजीयन। अब हम आते हैं टू, टू या से। अब यहाँ पे क्या रहता है, हम जो भी लेखा करेंगे क्रेडिट साइड में, समाकलन साइड में, उसमें लिखा जाता है टू। इंग्लिश में टू लिखा जाता है अकाउंट से पहले, किसी व्यक्ति के नाम से पहले या जिसी प्र, जिस प्रकार का भी खाता है उससे पहले, और हिंदी में लिखा जाता है से। तो ये हमारा जो लेखा करने का तरीका है टू और से से है। अब इसके बाद हम आते हैं फॉरवर्ड करना, कैरी फॉरवर्ड करना या आगे लेके जाना। मान लीजिए हमने एक पृष्ठ में डेबिट और क्रेडिट का हमने पूरा योग किया, टोटल किया। अब उस टोटल को हमको दूसरे पेज में लेके जाना है, तो हम उसको नीचे लिखते हैं कि आगे ले गया, आगे ले गया या कैरी फॉरवर्ड। उसी प्रकार से पीछे से लाया गया, पीछे से लाया गया, जब हम उसको दूसरे पेज में लेके जाते हैं, जब हम उसके क्रम अनुसार दूसरी एंट्रीज करना स्टार्ट करते हैं, लेखा करना स्टार्ट करते हैं, तो उस समय हम लिखते हैं पीछे से लाया गया, मतलब वो जो भी अमाउंट वहाँ पे टोटल हुआ है, जो भी हमने टोटल किया है, वहाँ पर राशि आई है, उसको हम लेकर दूसरे पेज में जाएंगे तो वो लिखा रहता है पीछे से लाया गया। अब हम आते हैं ड्राइंग्स में। ड्राइंग्स का मतलब आहरण। आहरण में ये बोलना चाहूँगी कि आहरण अगर व्यक्ति, व्यापार का स्वामी, अगर अपने ही पर्सनल यूज़ के लिए, अपने ही निजी यूज़ के लिए, उपयोग के लिए कुछ भी सामान निकालता है या कुछ भी रोकड़ निकालता है, तो वो आपका आ जाता है आहरण में। जैसे मेरा बिजनेस है और मैं उस बिजनेस से चाह रही हूँ कि कुछ मुझे पैसे चाहिए अपने लिए, अपने पर्सनल लाइफ के लिए या अपने निजी प्रयोग के लिए या अपने बेटे के लिए मैंने कुछ पैसा निकाला या कुछ सामान निकाला, तो वो आहरण में आ जाएगा।
अब इसके बाद है पूंजी। पूंजी में यह है कि व्यापार का स्वामी अपने व्यापार को चलाने के लिए जो पैसा धनराशि लगाता है, अगर मेरे को बिज़नेस स्टार्ट करना है या आपको बिज़नेस स्टार्ट करना है तो आप क्या करेंगे, उसमें कुछ पूंजी लगाएंगे। अगर पूंजी नहीं लगाएंगे, धनराशि नहीं लगाएंगे तो व्यवसाय तो हो नहीं सकता। तो वो जो पूंजी लगाई जाती है, उसको जो धनराशि लगाई जाती है, जो व्यापार का स्वामी जो धनराशि उसमें लगाएगा उसको बोला जाता है पूंजी। अब इसमें एक चीज़ और आता है, वो है परचेज या फिर क्रय। क्रय मतलब ये है कि क्रय आपका नगद भी हो सकता है और क्रय आपका उधारी में भी हो सकता है, क्रेडिट परचेज भी हो सकता है और कैश परचेज भी हो सकता है। दो प्रकार के क्रय रहेंगे और हम जो भी माल खरीदते हैं, चाहे हम नगद में खरीदें चाहे हम उधारी में खरीदें, तो वो सारे किसके अंदर में आ जाएंगे, वो आ जाएंगे क्रय के अंदर में। अब उसके बाद आता है सेल्स। उसके बाद आता है आपका सेल्स या फिर विक्रय खाता। अब विक्रय में ये रहा कि हमने जो माल खरीदा है वो हम बेचेंगे, क्योंकि हमारा बिजनेस करने का जो मेन उद्देश्य है वो यही है कि सामान खरीदना और उसको अधिकतम रेट में बेचना, ताकि हमको अधिकतम उससे हमको लाभ हो सके। तो उसको हम जो बेचते हैं तो वो आ जाता है विक्रय खाते में। अब हम आते हैं विक्रय वापसी में। विक्रय वापसी का मतलब ये है कि हमने कुछ सामान विक्रय किया और जो भी उपभोक्ता था जिसने हमसे खरीदा, उसको अगर जैसा सामान चाहिए था वैसा नहीं मिला उसको, तो वो वापस हमको लौटा देगा, तो वो आ जाता है विक्रय वापसी में। अब हम आते हैं क्रय वापसी में। अब क्रय वापसी में ये है कि हमने किसी से सामान क्रय किया है और हमको जैसा सामान चाहिए था, जैसा हमको माल चाहिए था, वैसा अगर उसके अनुरूप अगर हमें नहीं मिलता है तो उसको हम वापस भी कर सकते हैं, तो वो उसमें आ जाता है आपका क्रय वापसी में आ जाएगा। डेबिट पक्ष मैंने पहले क्रेडिट समझाया था, अब मैं समझाऊंगी डेबिट पक्ष। मैंने पहले ही बोला था कि दोहरा लेखा प्रणाली में दो स्वरूप होते हैं, एक होता है डेबिट, एक होता है क्रेडिट। तो डेबिट में एक डेबिट की एंट्री होगी जिसमें हम टू यूज़ करते हैं और एक होगी क्रेडिट की एंट्री।